नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सफ़ेद बाल हमेशा के लिए जड़ से काले हो जाएंगे मात्र 30 मिनट में। ज़रूर अपनाएं ये विधि, क्योंकि ये बेहद ही कारगर विधि है, नुस्खा है। आप अपना करके अपने बालों को खूबसूरत बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं आजकल बहुत से लोगों को बहुत कम उम्र में सफ़ेद बाल होने की समस्या उत्पन्न हो जा रही है। बालों के सफ़ेद होने के अनेक कारण होते हैं। कुछ लोगों में पोषक तत्वों की कमी के कारण बाल सफ़ेद होते हैं, तो कुछ लोगों के बाल शारीरिक बीमारियों और तनाव के कारण भी समय से पहले पकने लगते हैं। समय के साथ बालों का पकना तो जेनेटिक प्रक्रिया होती है, लेकिन कम उम्र में बालों का सफ़ेद होना चिंता की बात होती है। आज हम आपको एक ऐसा रामबाण नुस्खा बताने जा रहे हैं जो पुराने से पुराने सफ़ेद बालों को भी हमेशा के लिए काला और घना कर देगा। जी हाँ, नुस्खा बनाने की विधि जान लीजिए। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको दो चीज़ों की आवश्यकता होगी, एक अमला पाउडर और दूसरा दही। जी हाँ, अमला पाउडर आपको मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक लीटर पानी में अमला पाउडर घोलकर उसे रात भर के लिए एक लोहे की कढ़ाई में रखना है। सुबह इस पानी को तब तक पकाना है जब तक यह आधा न हो जाए। अब इसमें 200 ग्राम दही मिला करके इसका पेस्ट बना लेना है। इस पेस्ट को अपने बालों पर लगाना है और लगभग आधे घंटे बाद बालों को शैम्पू की सहायता से अच्छी तरह से साफ कर लेना है। लगभग सप्ताह में एक बार इस नुस्खे का उपयोग ज़रूर करें। ऐसा करने से बहुत जल्द ही आपके बाल सफ़ेद से काले हो जाएंगे और अगर हल्के हो गए हैं तो घने भी हो जाएंगे। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।